मैं लव सर। हम लोग जो बात कर रहे थे आ, पिछले Lecture में प्रिंसिपल क्वांटम नंबर का, वहाँ मैंने आपको बताया क्वांटम नंबर के बारे में बताया कि क्वांटम नंबर चार नंबर का सेट होता है जो इलेक्ट्रॉन के कंप्लीट इंफॉर्मेशन के बारे में बताता है कि इलेक्ट्रॉन किस ऑर्बिट में कितने होते हैं, उसका क्या डायरेक्शन होता है, उन सारे चीज़ों के बारे में बताता है क्वांटम नंबर। क्वांटम नंबर में जो पहला प्रिंसिपल क्वांटम नंबर था उनके बारे में भी हमने आपको बताया कि ये सेल के बारे में बताता है, के, एल, एम और एन के बारे में बताता है। के सेल में दो इलेक्ट्रॉन्स बताया गया क्योंकि सेल में इलेक्ट्रॉन निकालने का फॉर्मूला बताया गया था टू एन स्क्वायर और ऑर्बिटल निकालने का फॉर्मूला बताया गया था एन स्क्वायर। तो आज हम लोग बात करेंगे दूसरा एजीमुथल क्वांटम नंबर। देखिए, सबसे पहली बात कि इसको डिनोट किया जाता है, it is denoted by small L, इसको डिनोट किया जाता है स्मॉल एल से। इसका जो वैल्यू होता है, value of L equals to zero to N minus one, from zero to N minus one. N क्या है हमारा, तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है जो पिछले क्लास में हम लोग स्टडी कर लिए है। अब ये जो एल का जितना भी वैल्यू आता है या एजीमुथल क्वांटम नंबर कहता किसके बारे में है, तो it tells about the about the orientation, orientation of orbitals. Orientation कहिए या शेप ऑफ ऑर्बिटल्स कहिए, है ना, एक ही बात है। Shape of orbitals within a cell, ये किसी भी सेल में शेप ऑफ ऑर्बिटल्स के बारे में कहता है।
अब ये तो पता चल जाए कि यहाँ से अलग-अलग सेल के लिए एल का वैल्यू कैसा आएगा। तो ज़रा सोचिए, अगर हम बात करें फॉर के सेल की, हम लोग सेल में बात कर रहे हैं, सेल में शेप ऑफ ऑर्बिटल्स की बात करेंगे। तो पहला सेल का नाम है के सेल। के सेल के लिए पिछले क्लास में आपको बताया गया है, बड़ा आसान है, एन बराबर one two three four, K L M और एन। आप यहाँ एन का वैल्यू पुट करेंगे तो देखिए ना, के सेल के लिए एन का वैल्यू वन होता है, तो therefore L equals to zero to N minus one. पहले देखिए यहाँ, अभी आप लिखिए नहीं, सिर्फ यहाँ देखिए, तो zero to N minus one. हमेशा पढ़ाई के दौरान आप ध्यान बोर्ड पर दें ताकि आपको समझ में ज़्यादा आएगा, फिर बाद में आप नोट किया करिए। ये, ये बैड हैबिट है, जिसमें पढ़ाया जाए उसमें आप नोट ना करिए और गौर से आप पढ़िए, ध्यान से सुनिए। तो एन इक्वल्स टू अगर वन है तो एल इक्वल्स टू हो जाएगा zero to N minus one, यहाँ फॉर्मूला है, वैल्यू है इसका। तो हम लोग जानते हैं कि ज़ीरो है और एन का वैल्यू यहाँ कितना है, वन, तो यहाँ वन पुट करिए तो one minus one equals to क्या हो जाएगा, जीरो। तो पहले से जीरो है, जीरो टू जीरो बराबर जीरो, तो एल बराबर क्या आया, जीरो। एल बराबर जीरो किस सेल के लिए आया, के सेल के लिए। एल बराबर जो जीरो आपने लाया है वो किस सेल के लिए आपने निकाला है, के सेल के लिए। इसी तरीके से अगर हम बात करें कि एल सेल के लिए, तो ज़रा सोचिए एन का वैल्यू क्या होता है, दो, तो देयरफॉर एल बराबर ज़ीरो टू एन माइनस क्या होता है, वन। तो ज़रा सोचिए ना, ज़ीरो टू और एल सेल के लिए एन का वैल्यू कितना दिख रहा है, दो, तो दो माइनस क्या होगा, एक, तो ज़ीरो टू वन होगा। इसका मतलब होगा कि therefore L equals to zero and one, दो वैल्यू आए। इसका मतलब है कि यहाँ दो ऑर्बिटल पॉसिबल है और यहाँ कितना ऑर्बिटल है, एक ऑर्बिटल पॉसिबल है, है ना। तो यहाँ लिख सकते हैं हम लोग two values are possible, therefore, या मैं आगे लिखता हूं आपको, और यहाँ कितना वैल्यूज आया, वन वैल्यू। नहीं, यहाँ पे लिखता हूँ या इसको इरेज करता हूँ, आपको लिखना है तो लिख लीजिए जल्दी से, मैं इरेज करता हूँ।
हाँ ये देखिए, तो एजीमुथल क्वांटम नंबर किसी भी सेल में ऑर्बिटल के शेप के बारे में बताता है। के सेल में L इक्वल्स टू ज़ीरो आता है, एल सेल के लिए L इक्वल्स टू ज़ीरो वन आता है। इसी तरीके से अगर हम बात करें फॉर एम सेल की, तो, तो जरा सोचिए आप, एम सेल की बात करेंगे तो एन बराबर थ्री होगा, therefore L equals to zero to N minus one, तो zero to three minus one तो बराबर हो जाएगा जीरो वन एंड टू। तो एल इक्वल्स टू जो टोटल वैल्यू आया आपका जीरो वन और टू। ध्यान से देखना होगा, जब देखेंगे नहीं समझ में नहीं आएगा। देखिए ना, एन इक्वल्स टू थ्री होता है, आप यहाँ थ्री पुट किए तो थ्री माइनस वन तो बराबर टू होता है, तो जीरो से दो तक, तो जीरो से दो तक का मतलब क्या हो गया, जीरो भी आया, इंक्लूडिंग वन भी आया और टू भी आया, तो जीरो वन टू, यहाँ कितना वैल्यू आया, थ्री वैल्यूज आया, है ना। अब अगर हम बात करें एन सेल का, अगर हम बात करें एन सेल का, फॉर एन सेल, तो आप बताइए एन बराबर कितना होता है इसके लिए, फोर, तो देयरफॉर एल बराबर बताइए zero to N minus one, तो बताइए क्या होगा, बताइए zero to four minus one, तो बताइए क्या होगा, जीरो टू और फोर माइनस वन बराबर थ्री। इसका तो ये मतलब हुआ कि जीरो भी आएगा, वन भी आएगा, टू भी आएगा और थ्री भी आएगा। टोटल चार वैल्यू आया आपका, टोटल चार वैल्यू आपका आया। अब बताइए जितना भी वैल्यू आया एल का, क्या क्या आया है जरा देख लीजिए आप। मैं आपको बताता हूं कि value of L represents the subshell, represents the subshell. Subshell का मतलब है एसपीडीएफ। जैसे जरा देखिए एल का वैल्यू क्या क्या आया है, जीरो आया है, वन आया है, टू आया है और थ्री आया है। और एल किसको रिप्रेजेंट करता है, सबसेल को। एल किसको रिप्रेजेंट करता है, और एन का वैल्यू किसको रिप्रेजेंट कर रहा था, सेल को। एन का जो वैल्यू रिप्रेजेंट कर रहा था किसको कर रहा था, सेल को। एन बराबर वन तो के सेल, एन बराबर टू तो एल सेल। यहाँ एल बराबर जीरो है तो उसको एस सब सेल कहा जाता है, सब सेल। वहां सेल था और ये क्या है, सब सेल। तो इसको पी कहेंगे, इसको डी कहेंगे और इसको एफ, ये कहा जाता है, ये रिप्रेजेंटेशन है। एस का लिखा जाता है शार्प, पी को कहा जाता है प्रिंसिपल, डी को कहा जाता है डिफ्यूज, एफ को कहा जाता है फंडामेंटल। इस प्रकार से मालूम चल गया हम लोगों को कि एन का जो वैल्यू था वो सेल को रिप्रेजेंट करता है और जो एल का वैल्यू होता है वो सब सेल को रिप्रेजेंट करता है। एन प्रिंसिपल क्वांटम नंबर था और एल को एजीमुथल क्वांटम नंबर कहा जाता है। तो आगे मैं आपको बताता हूं, इसके बाद इसके बाद मैं आपको बताता हूं। अब जरा देखिए, अब सब सेल में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितना हो सकता है वो बात मैं आपको बता रहा हूं। Maximum number of electrons in a subshell बराबर टू इंटू फॉर्मूला है टू एल प्लस वन। ये फॉर्मूला है, इस फॉर्मूला से आप इलेक्ट्रॉन्स कैलकुलेट कर सकते हैं सब सेल के अंदर। वो सेल में था टू एन स्क्वायर, सेल में क्या था टू एन स्क्वायर, और ये सब सेल है इसलिए two into two L plus one. अब इसको कैसे लिखेंगे, तो मैक्सिमम एक हम आपको कैलकुलेट करते हैं, मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ऐसे लिखा जाता है, इलेक्ट्रॉन पर negative charge, electrons in S subshell. के गो सब सेल है टोटल आपका चार गो, S P D F. G भी होता है लेकिन एफ तक पढ़ना है। अगर एल का वैल्यू फोर आ जाए तब उसको क्या कहेंगे, जी। समझ गए? तो देखिए इधर इन ए सब सेल तो टू, और बताइए यहां किसका वैल्यू चाहिए आपको, एल का। तो एस के लिए एल का वैल्यू क्या है, जीरो। एस के लिए एल का वैल्यू क्या है, जीरो। तो आप यहां जीरो पुट करिए, टू इंटू जीरो और प्लस वन, तो टू इंटू जीरो जीरो और plus one one, one into two बराबर कितना, दो। समझ गए? टोटल दो इलेक्ट्रॉन्स हुए किस सबसेल में, एस सबसेल। कैसे पता चलेगा सर कि हमको एस के लिए एल का वैल्यू जीरो ही होगा? तो आपको तो अभी बताया था कि बताइए आप कि एल बराबर होता क्या है, जीरो से एन माइनस वन होता है कि नहीं, और एन का वैल्यू के सेल के लिए हम लोग निकाले थे तो वन पुट किए तो वन माइनस वन बराबर क्या आया था, जीरो। अगर हम लोग टू पुट करेंगे एन के लिए तो टू माइनस वन बराबर क्या आ जाएगा, वन। इसी प्रकार से एल का वैल्यू फाइंड आउट होता है और एल का वैल्यू जो भी है वो सब सेल होता है, सबसेल कहलाता है। एल का वैल्यू को रिप्रेजेंट करते हैं सबसेल, समझ गए। जैसे ये देखिए जीरो वन टू थ्री, तो S P D F, zero one two three S P D F. Shell की बात करें तो एन से स्टार्ट होगा, एल से नहीं, एन से। एन बराबर वन टू थ्री फोर होगा तो के एल एम एन, क्योंकि एन प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है। ध्यान दीजिए, एन हमारा प्रिंसिपल क्वांटम नंबर होता है और प्रिंसिपल क्वांटम नंबर सेल के बारे में बताता है, तो N equals to one two three four, इसका मतलब के एल एम एन, एन बराबर one two three four, K L M N, और सब सेल में एल है तो एल का वैल्यू जीरो वन टू थ्री, तो S P D F, zero one two three S P D F, ये एल का वैल्यू है। तो जरा देखिए, अब एस सब सेल के लिए कहा जाएगा तो एस पी डी एफ तो जीरो, तो जीरो हमने यहां पुट किया फॉर्मूला में। इसी प्रकार से अगर हम बात करें, अगर हम बात करें maximum number of electrons in P subshell, electrons in P subshell, तो two into two L plus one. तो जरा सोचिए ना, टू इंटू, अब पी के लिए एल का वैल्यू कैसे निकालिएगा, एस पी डी एफ, तो जीरो वन, तो यहाँ वन पुट करिए, टू इंटू वन और प्लस वन, तो दो गुना एक दो और एक कितना तीन, थ्री टू जा कितना सिक्स, तो पी में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कैपेसिटी कितना सिक्स, और एस में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कैपेसिटी कितना दो। मैक्सिमम का मतलब इससे ज्यादा अब पॉसिबल नहीं है। अब अगर हम बात करें maximum number of electrons in D subshell, maximum number of electrons in D subshell, तो डी सबसेल के लिए एल का वैल्यू क्या आ जाएगा बोलिए जल्दी। अरे भाई S P D F zero one two, S P D zero one two, L बराबर क्या आ जाएगा टू। अब यहाँ फॉर्मूला कहता है two into twelve plus one, तो टू इंटू ट्वेल्व, एल का वैल्यू कितना दो और प्लस वन, तो दूना चार एक पाँच दूना कितना दस, तो डी में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कैपेसिटी कितना दस। अब एक बच गया कौन, F. Maximum number of electrons in F subshell, in F subshell, तो टू इंटू एफ के लिए एन का एल का वैल्यू कितना बोलिए जल्दी थ्री, नहीं जीरो वन टू थ्री, तो टू इंटू थ्री अब प्लस वन, तो दूना छः एक सात, सात दूना कितना चौदह इलेक्ट्रॉन रह सकता है। तो पता चल गया हम लोगों को कि एस में मैक्सिमम दो रख सकते हैं, पी में मैक्सिमम छः रख सकते हैं, डी में मैक्सिमम दस रख सकते हैं और एफ में मैक्सिमम चौदह इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं।
ये सब सेल की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? सब सेल की बात कर रहे हैं। जरा एक बार फिर से मैं आपको बता दूं, याद दिला दूं कि जैसे मान लीजिए ये आपका ऑर्बिट है, ये n equals to one two three four है ना, तो इसको क्या, कौन सा सेल कहते थे? के एल एम एन कहते हैं कि नहीं कहते हैं? अब जब n बराबर मालूम हो तो L बराबर अभी फॉर्मूला बताए थे ना, n minus one, zero to n minus one, तो n minus one में अगर n minus one, अरे ये S है, P है, D है, F है। अब अगर मान लीजिए कि हमको इसके लिए वैल्यू निकालना है तो L बराबर होता है n minus one, zero to n minus one, zero to n minus one, तो n का वैल्यू वन पुट करते वन वन बराबर जीरो, तो यहाँ सिर्फ क्या आ गया जीरो, है ना। हम इसको छोड़िए, मतलब L का वैल्यू निकाल रहे हैं सिर्फ, अभी लिख नहीं रहे हैं, क्या निकाल रहे हैं? L का वैल्यू। तो जब L n बराबर वन रखेंगे तो L का वैल्यू क्या आएगा? जीरो। और जब यहाँ टू रखेंगे तो टू माइनस वन, जब टू रखेंगे तो टू माइनस वन, तो वन होगा, तो जीरो और वन, तो यहाँ जीरो भी आएगा और वन भी आएगा, ठीक है। यहाँ एन बराबर थ्री रखिए, थ्री माइनस कितना आ जाएगा? वन टू, तो जीरो वन टू, तो जीरो भी आया वन भी आया। और अब फोर रखिए यहाँ, तो फोर माइनस वन बराबर कितना? थ्री, तो जीरो भी आया वन भी आया टू भी आया और थ्री भी आया। और हम जीरो को कौन सा नाम देते हैं? एस पी डी एफ में एस पी डी एफ क्या नाम देते हैं? एस देते हैं। जीरो को क्या कहते हैं? एस। तो जीरो को क्या कहते हैं? एस। और वन को क्या कहते हैं? पी। तो जीरो को क्या कहते हैं? एस, वन को पी और इसको डी, एस पी डी और एफ। अच्छा, ये एस किस में प्रेजेंट है? फर्स्ट वाले में, तो वन एस लिख दिए। ये एस और पी किस में प्रेजेंट है? सेकंड वाले में, इसके सामने में टू एस और टू पी लिख दिए। ये तीनों किस में प्रेजेंट है? थ्री वाले में, तो three S three P three D. ये सब किस में प्रेजेंट है? चार वाले में, तो four S four P four D और फोर एफ। ये सारे चीज आपको समझ में आ गया कि क्या क्या पॉसिबल है। वन एस पॉसिबल है, टू एस पॉसिबल है, टू पी पॉसिबल है, थ्री एस पॉसिबल है, थ्री पी पॉसिबल है, थ्री डी पॉसिबल है, फोर एस पॉसिबल है, फोर पी पॉसिबल है, फोर डी पॉसिबल है, फोर एफ पॉसिबल है। समझ गए कि नहीं? ये सारी चीज़ें आपको हमने बताया कि ऐसे होता है। ये इलेक्ट्रॉन्स का मैक्सिमम कैपेसिटी है किसी भी सबसेल में होने का, ठीक है। अब आइए, एक फॉर्मूला होता है एल से रिलेटेड है, एजिमुथल क्वांटम नंबर से रिलेटेड है, जिस फॉर्मूला के बारे में मैं आपको बता रहा हूं। एक होता है ऑर्बिटल Angular momentum, orbital angular momentum. तो ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम बराबर होता है root under L into L plus one H by two pi, H by two pi. अब एच क्या है? तो एच को कहा जाता है प्लैंक्स कांस्टेंट। ये कांस्टेंट है जो चेंज करता नहीं है, समझ गए। अच्छा, ये पाई क्या है? तो इसका वैल्यू होता है, इसका भी वैल्यू और इसका भी वैल्यू होता है 3.14, समझ गए कि नहीं। एच प्लैंक्स कांस्टेंट है। अब देखिए एल क्या है, तो एजिमुथल क्वांटम नंबर है। अब अगर हम बात करें कैलकुलेशन की कि फोर, फोर पी के लिए, फोर, फोर पी सबसेल के लिए ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम बराबर कितना होगा, तो एल का वैल्यू हमको मालूम करना है। तो पी के लिए एल का वैल्यू होता क्या है, एस पी, तो जीरो वन, पी के लिए एल का वैल्यू क्या होता है वन। तो हम जानते हैं कि फोर पी के लिए एल का वैल्यू वन होगा, तो ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला है, फॉर्मूला है ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम का root under L into L plus one, तो एल बराबर वन दिया हुआ है यहाँ, तो one into one plus one, तो ये कितना हो गया टू, तो रूट टू हो गया और H by two pi unit हो गया ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम का। अगर हम मान लें, अगर हम लोग, अगर हम लोग फॉर थ्री डी सबसेल के लिए कैलकुलेट करें ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम, तो बताइए क्या होगा। फॉर्मूला तो होता है root under L into L plus one, और डी के लिए एल का वैल्यू क्या आएगा जल्दी बताइए, एस पी डी, तो जीरो वन टू, तो इसके लिए एल का वैल्यू क्या आ गया, टू आ गया। तो आप यहाँ टू पुट करिए, two into two plus one, तो यहाँ आ गया तीन, तीन दूना कितना छः, root six H by two pi. इसी एच बाई टू पाई को कहा जाता है, पढ़ा जाता है एच क्रॉस। क्या पढ़ा जाता है, एच क्रॉस। तो ये आपका टोटल एजिमुथल क्वांटम नंबर हमने आपको डिस्कस किया। नेक्स्ट क्लास जब हम लोग मिलेंगे तो मैग्नेटिक डिस्कस करेंगे और स्पिन भी डिस्कस करेंगे। एक बार मैं फिर से आपको बता दूं, मैग्नेटिक क्वांटम नंबर को हम लोग स्मॉल एल से डिनोट करते हैं। वो shape of orbitals within a shell, किसी भी सेल में शेप ऑफ ऑर्बिटल्स के बारे में बताता है।
जैसे के सेल के लिए हम लोगों ने निकाला कि एन का वैल्यू वन होता है तो एन माइनस वन तो one minus one equals to zero. उसी प्रकार से आगे भी हमने कैलकुलेट किया, अलग अलग सेल के लिए अलग अलग एल का वैल्यू आया। जितना भी एल का वैल्यू दिखा वो रिप्रेजेंट्स करता है सब सेल को। L equals to zero one two three होता है तो एस पी डी एफ ये होता है। और उसके बाद हमने आपको ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम का कैलकुलेशन बताया कि root under L into L plus one होता है। किस सब सेल की बात करेंगे उसके लिए एल का वैल्यू यहाँ पुट करेंगे, orbital angular momentum find out हो जाएगा। आज यहीं तक, थैंक यू सो मच।